आप सभी लोगों ने देखा होगा कि जब से कोरोना महामारी आई हुई है तभी से China पर सवाल खड़े हो रहे हैं, क्योंकि आप जानते हैं कि पहला केस आपका China में ही आया, आया हुआ था। और उसके बाद आपने ये भी देखा होगा कि China ने बहुत जल्दी coronavirus को कंट्रोल भी कर लिया था। और बाकी देशों में देखिए अभी तक हम लोग जूझ रहे हैं। अमेरिका की क्या हालत बना दी, भारत की स्थिति आप देख सकते हैं कितनी भयानक बनी हुई है। और आप समझिए कि सभी देशों की कोरोना महामारी के कारण अर्थव्यवस्था गिरी हुई है, यानी कि ध्वस्त हुई है, लेकिन China की आपने देखी है कि उसकी अर्थव्यवस्था में बढ़ोतरी हुई है। तो ये भी माना जा रहा है कि 2015 से China इस तरह के वायरस का निर्माण कर रहा था, बना रहा था, वो तीसरे युद्ध की ओर बढ़ रहा है। समझ रहे हैं आप लोग? तो इसमें कुछ पॉइंट दिए गए हैं और अभी अमेरिका ने एक रिपोर्ट भी जारी की हुई है, तो कुछ और सबूत देता है अमेरिका, और अगर ऐसा है तो एक चिंता का कारण भी बन जाता है। समझ रहे हैं आप लोग? क्योंकि आप सोचिए कि इस तरह का वायरस कि कोई भी देश छोड़ दे तो आधे से अधिक लोग इसी तरह से मर जाएंगे, तो ये भी आप समझ सकते हैं। आप देखेंगे कि China को देख लीजिए आप लोग, ये है हमारी प्यारी पृथ्वी। इसमें देखें हम लोग तो एशिया में ये है हमारा भारत, क्या है? भारत। और इसमें आप देखेंगे ये आपका China. और अपने पड़ोसियों की अगर बात करें तो नीचे आपको श्रीलंका दिखाई दे रहा होगा, ये बांग्लादेश, भूटान, म्यांमार, नेपाल, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, और ये है आपका China पड़ोसी। China के बारे में कुछ पॉइंट बताऊं तो इसकी राजधानी है बीजिंग, और आप लोगों को मालूम होना चाहिए इसकी करेंसी है आपकी युआन। और इसे आज़ादी की बात करें तो आप जानते हैं कि भारत को आज़ादी 1947 में मिली थी, लेकिन इसे दो साल बाद यानी कि उन्नीस सौ उनचास में आज़ादी मिली थी। ठीक है, ये भी आप लोग याद रखिए। और इसी में आप देखेंगे कि इस रिपोर्ट में क्या कहा गया है कि कोरोना महामारी के पीछे चीन के षड्यंत्र को पुख्ता करते कई तथ्य। कौन-कौन से तथ्य हैं इसमें? कोरोना महामारी की शुरुआत से ही इसके पीछे चीनी साजिश को लेकर कई बातें कही जा रही हैं और कई देशों ने भी ये सवाल खड़े किए हुए हैं। हाल ही में आप देखेंगे कि अमेरे-, अमेरिकी विदेश मंत्रालय को चीन के सैन्य विज्ञान, विज्ञानियों और वरिष्ठ चिकित्सा अधिकारियों का खुफिया दस्तावेज मिला है। इसके मुताबिक चीन के विज्ञानी 2000, चीन के जो वैज्ञानिक हैं ये 2015 से ही coronavirus को प्रयोगशाला में कृत्रिम तरीके से एक घातक जैविक हथियार में बदलने की संभावना पर काम कर रहे थे। यहाँ से आप समझिए कि स्थिति खतरनाक हो जाती है। आप समझिए कि कोई ऐसा जैविक तरीके से आप बनाएं कि हथियार बना लें कि जो हवा में छोड़ दें और आप सोचिए कि आधी दुनिया में फैल जाए, और आपके पास तो एक इस तरह की दवा भी होगी। आप तो पहले जो वायरस आप लोग बना रहे होंगे तो उसकी तो आपके पास दवा होगी। आप इसे इस तरह से ले सकते हैं कि एक ताला है, आपने बनाया हुआ है तो आपने की तो उसकी बना ली होगी, लेकिन दुनिया को उसकी की का मालूम थोड़ी होगा, चाबी का, समझ रहे हैं? तो ये भी है। और उनका मानना है कि तीसरा विश्व युद्ध जैविक हथियारों से ही लड़ा जाएगा। आप सभी जानते हैं कि पहला विश्व युद्ध आपका 1914 से लेकर 1918 तक हुआ था, और आप देखेंगे दूसरा विश्व युद्ध आपका उन्नीस सौ उनतालीस से लेकर 1945 तक चला था। ठीक है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। और इसमें आप देखेंगे चीन भले ही कोरोना महामारी के फैलने में अपना हाथ होने से इनकार करता है रहे, लेकिन कई ऐसे तथ्य हैं जो चीन की इस साजिश पर कलई खोलते दिखते हैं। आप देखेंगे कि इस पर भी आप देखिए एक नज़र, ये है wuhan institute of virology. Wuhan की प्रयोगशाला में छिपे कई राज। चीन के wuhan institute of virology में coronavirus को लेकर लंबे समय से शोध चल रहा है। यह प्रयोगशाला वुहान के उस बाजार से मात्र 16 किलोमीटर दूर है जहां मौजूदा कोरोना महामारी की शुरुआत बताई जाती है। और यह बात भले ही ना मानी जाए कि मौजूदा वायरस को चीन ने जानबूझकर फैलाया है, लेकिन बहुत से विज्ञानी प्रयोगशाला से वायरस के लीक होने की आशंका को सिरे से खारिज करने के पक्ष में भी नहीं है। आप समझ रहे हैं, कई वैज्ञानिक भी मान रहे हैं कि इसे coronavirus को चाइना ने विकसित किया हुआ है। और ये भी आप लोग जानते हैं कि चाइना में लोगों की जान की कोई ज़्यादा कीमत भी नहीं है। वहाँ जिस तरह से हम देखते हैं ना कि हमारे संविधान में आपको भाग तीन में मौलिक अधिकार भी मिले हुए हैं। आपके अधिकारों का अगर हनन हनन होता है तो आर्टिकल आप लोग बत्तीस के तहत, आर्टिकल 226 के तहत सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट जा सकते हैं, वो आपके अधिकारों का एक तरह से रक्षा करेगी। लेकिन चाइना में अगर आप आवाज़ उठाते हैं तो आपको मार दिया जाता है, कोई बोल भी नहीं सकता है। आप समझते हैं कि मीडिया की स्थिति वहाँ ना के बराबर किस तरह से है वो आप जानते होंगे। तो वहाँ लोगों की जान की कोई कीमत ही नहीं है। और आप जान रहे हैं कि अमेरिका से अमेरिका से किस तरह से उसका टकराव भी चल रहा है। अब देखिए क्या हाल है, अब इस पर पूरा कहा भी नहीं जा सकता है कुछ। आगे इसमें क्या कहा गया, पहले भी लीक हुआ है घातक वायरस। अमेरिकी विदेश मंत्रालय के दस्तावेजों के मुताबिक 2004 में वुहान की प्रयोगशाला से वायरस लीक हुआ था और उस समय वायरस ने 9 लोग संक्रमित हुए थे और एक व्यक्ति की जान चली गई थी। और इस तरह की हरकतें आपका चीन करता रहता है एक तरह से। आप सोचिए कि हमारे देखिए अभी आप लोग लद्दाख को देख लीजिए हमारे, या फिर आप देखिए अरुणाचल प्रदेश को देख लीजिए, सिक्किम को देख लीजिए, यहाँ झड़पें होती रहती हैं, कब्जा करने की बात करता रहता है। और आप देखते हैं कि जो साइबर हमले भी करवाता रहता है।
तो ये भी हो सकता है, देखिए कुछ भी हो सकता है। अमेरिकी अधिकारियों का कहना है कि चीन में वायरस लीक के ऐसे मामले में कई बार सामने आ चुके हैं और वायरस लीक के तरीकों पर विज्ञानियों विज्ञानियों का कहना है कि प्रयोगशाला में सुरक्षा कितनी भी पुख्ता हो, लेकिन प्रयोग के दौरान संक्रमित इंजेक्शन के संपर्क में आने या प्रयोग में शामिल किसी चूहे या अन्य जीव के का, काटने से वायरस लीक हो सकता है। और आप सोचिए कि इस वायरस को अगर इस तरह के कोई बनाए तो बड़ा फायदा भी हो सकता है। आप सोचिए कि आपने बना के छोड़ दिया, आपके पास वैक्सीन है या आपके पास कुछ इस तरह की टीका है तो आप लोग बेचेंगे दूसरे देशों को, तब भी आप अपनी अर्थव्यवस्था में बहुत उछाल कर सकते हैं इस तरह के काम। तो इसलिए भी शक किया जा रहा है। अब देखिए शक ही कर सकते हैं, अभी कोई ज़्यादा बोल भी नहीं सकते हैं। और ये भी आप लोगों ने सुना होगा कि चमगादड़ से मनुष्य तक कैसे पहुंचा वायरस। मौजूदा महामारी के मौजूदा महामारी के महामारी के लिए coronavirus के जिस स्ट्रेन को जिम्मेदार माना जाता है वह काफ़ी हद तक चमगादड़ में पाए गए एक वायरस से मिलता जुलता है। और ये भी आप लोगों ने सुना होगा कि चाइना के लोग चमगादड़ खाते हैं तो उसी से ये वायरस बना हुआ है। शुरू में इस तरह की भी बातें काफ़ी उठी हुई थी। कहा जाता है कि यह यही वायरस अपने आप को बदलते हुए मनुष्य तक पहुंच गया है। हालांकि कई वैज्ञानिक इस व्याख्या को खारिज भी करते हैं और उनका सवाल यह है कि को, कोई coronavirus सीधे किसी जीव से मनुष्य में आकर इतना संक्रामक नहीं हो सकता है। अगर इस वायरस ने बदलाव का लंबा सफर तय किया है तो फिर बीच की कड़ियां कहाँ हैं। तो आप देखिए आप लोग की एक सिक्के के दो पहलू होते हैं, समझ रहे हैं। इसी तरह वैज्ञानिकों में भी होता है कि कुछ वैज्ञानिक इसके पक्ष में हैं, कुछ वैज्ञानिक इसके विपक्ष में होंगे। इस तरह की चर्चाएं चलती रहती हैं। निष्कर्ष पर कब तक पहुंचेंगे ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा, ठीक है। और चाइना इतने आसानी से स्वीकार भी नहीं कर सकता है, करता भी नहीं है वो। स्पाइक प्रोटीन भी खड़े करता है कई सवाल। ये, ये क्या कहता है, मनुष्य के शरीर में फ्यूरिन नाम का एक एंजाइम होता है और फेफड़े में इसकी मौजूदगी ज़्यादा होती है। coronavirus इस, इसके लिए बहुत तेज़ी से फैलता है क्योंकि इसके स्पाइक प्रोटीन में फ्यूरिन क्लीवेज साइट्स हैं। और चौंकाने वाली बात यह भी है कि इस वायरस से मिलते जुलते सबसे करीबी वायरस में ऐसे साइट्स नहीं मिले हैं। और एक अहम बात यह भी है कि ये साइट्स चार अमीनो एसिड से बने हैं और म्यूटेशन होते होते किसी वायरस में ऐसे चार अमीनो एसिड होना संभव है, लेकिन एक साथ चार अमीनो एसिड जुड़ जाना स्वाभाविक भी नहीं है। ऐसा तभी संभव हो सकता है जब प्रयोगशाला में अलग-अलग वायरस से इसे लिया गया हो, यानी कि आप समझ सकते हैं कि प्रयोगशाला का उपयोग किया गया हो। एक तरह का आप लोग ये भी दे सकते हैं कि चाइना ने बनाया हुआ है, ठीक है।
और आगे इसमें एक और कुछ कहा गया है, प्रश्न और भी है, क्या है कि वैज्ञानिकों का कहना है कि सार्स भी जानलेवा था, लेकिन उससे जल्दी निपटना संभव हुआ क्योंकि उसकी संक्रमण क्षमता बहुत ज़्यादा नहीं थी। लेकिन इसकी आपने देखा है कि एक तरह कुछ दिनों में कितने जल्दी आप कह सकते हैं कि फैलना शुरू हुआ और सभी देशों में लगभग फैल चुका था। अब देखिए कुछ देशों ने कंट्रोल कर लिया है, लेकिन हमारे यहाँ कुछ स्वास्थ्य व्यवस्था की हालत आप जानते हैं कि बाकी देशों से हमारी स्थिति खराब है और आपने देखा है कि क्या हालत बनी हुई है अभी, ठीक है। और मौजूदा coronavirus की संक्रमण क्षमता भी चौंकाने वाली है। किसी नए वायरस के लिए इतना संक्रामक होना सामान्य बात नहीं लगती है। सवाल यह है कि जिस चमगादड़ के वायरस से इसकी समानता की बात कही जाती है वह वुहान से 1500 किलोमीटर दूर यूनान में पाया गया था। यह भी आश्चर्य की आश्चर्य है कि वायरस 1500 किलोमीटर के सफ़र में किसी को संक्रमित नहीं करता है। अचानक wuhan institute of virology से 16 किलोमीटर की दूरी पर महामारी फैला देती है। तो ये भी आप तर्क देख सकते हैं कि आप लोग कुछ तो हुआ होगा वहाँ, तभी तो आप समझ सकते हैं कि वहाँ आसपास फैला, ठीक है। तो यही कहानी है। अब देखिए क्या है क्या नहीं, अब इसके बारे में पूरा पुख्ता हम आप कहीं से नहीं कह सकते। जो सवाल सामने आ रहे हैं न्यूज़पेपरों में उन्हीं के आधार पर बोल सकते हैं, ठीक है। फिलहाल छोड़िए इन बातों को आप लोग, लेकिन आप अभी फिलहाल अपना ख्याल रखें और जब भी घर से निकलते हैं तो सुरक्षा बनाए रखें, क्योंकि आप देख रहे हैं क्या हालत बनी हुई है। ना तो ऑक्सीजन समय से मिल पा रही है, ना ही कोई वैक्सीनेशन। आपने भी रजिस्ट्रेशन करवाया होगा, कितना लंबा समय होने के बाद भी आपको डेट भी नहीं मिली हुई है और कब मिलेगी ये भी कोई क्लियर भी नहीं है। तो ये तो आप लोगों को अपनी सुरक्षा खुद बनानी होगी और आपकी सुरक-, आप सुरक्षित रहेंगे तो आपका परिवार भी रहेगा, ठीक है। तो कम से कम अपने पर रहम ना करके परिवार पर रहम जरूर करें, क्योंकि परिवार के लिए आप बहुत मायने रखते हैं, ठीक है।